Surya Namaskar को लेकर विवाद बढ़ता जा रहा है। स्कूलों में Surya Namaskar कराने के फैसले के खिलाफ दायर याचिका पर आज Rajasthan High Court में सुनवाई होनी है। एआईएमआईएम के प्रदेश महासचिव हैं कासिफ जुबैरी, जिन्होंने High Court में सरकार के निर्णय के खिलाफ याचिका दायर की है। याचिका में कहा गया है कि राज्य सरकार का स्कूलों में Surya Namaskar कराने का फैसला गैर संवैधानिक है। ये संविधान के आर्टिकल 25 का उल्लंघन करता है। गौरतलब है कि शिक्षा विभाग ने 15 फरवरी को स्कूलों में सामूहिक Surya Namaskar कार्यक्रम आयोजित करने का आदेश निकाला है। शिक्षा विभाग के आदेश सभी स्कूलों में अनिवार्य रूप से लागू रहेंगे। School में आने वाले सभी लोगों को Surya Namaskar करना होगा। Jamiat Ulema-ए-हिंद ने प्रस्ताव पास करके मुस्लिम समुदाय से स्कूलों में होने वाले Surya Namaskar के आयोजन के बहिष्कार की अपील की है। संगठन का कहना है कि इस तरह का आदेश धार्मिक मामलों में खुला हस्तक्षेप और संविधान में दी गई धार्मिक स्वतंत्रता का उल्लंघन है। तो Surya Namaskar विवाद के खिलाफ दायर याचिका पर आज सुनवाई होनी है कोर्ट में। Rajasthan High Court में आज सुनवाई होनी है इस पर। कोर्ट में भजनलाल सरकार के फैसले को चुनौती दी गई है। पंद्रह फरवरी यानी कि कल से स्कूलों में सामूहिक रूप से Surya Namaskar कराया जाएगा स्टूडेंट्स को, और इसी को लेकर याचिका लगाई गई है High Court में, जिस पर सुनवाई होनी है आज। तो क्योंकि इस मामले को लेकर High Court में सुनवाई होनी है, क्या है पूरी जानकारी, इस वक्त सोमू मेरे साथ मौजूद हैं। सोमू, सोमू क्या है जानकारी?
जी देखिए, सरकार के इस फैसले को चुनौती दी गई है और 12 जी 12 तारीख को ही इस पर सुनवाई होनी थी, लेकिन अब अब आज सुनवाई होनी है और आज ये तय होगा कि कल जो बड़े पैमाने पर सरकार ने तैयारी करके रखी है कि Guinness book of world record में नाम शामिल कराया जाए, इसको इस स्तर की तैयारियाँ हैं Surya Namaskar को लेकर के, उस पर कोर्ट का निर्णय क्या आता है।
जी,
अब से थोड़ी देर के बाद कोर्ट में इस मामले की सुनवाई शुरू होगी। जो मुस्लिम संगठन है उन्होंने अपनी ओर से याचिका दायर की है और याचिका में कहा है कि ये धार्मिक स्वतंत्रता का उल्लंघन है, ये जो सरकार का फैसला है, क्योंकि हर किसी को अपने धर्म के हिसाब से आचरण करने की आज़ादी है और ये फैसला उसका अतिक्रमण करता है। इसके लिए ये लोग High Court में गए हैं और साथ ही साथ कई मुस्लिम संगठनों ने अपील भी की है लोगों से, खासतौर पे जो मुस्लिम विद्यार्थी हैं उनसे, कि वे इस कार्यक्रम का बहिष्कार करें।
BJP का क्या रुख है इस पर?
जी देखिए, सरकार ने अपना रुख तो बहुत साफ किया है और कल भी शिक्षा मंत्री मदन दिलावर ने ये कहा है कि हम स्कूलों में ये चीज़ करवाएंगे और उसके अलावे भी जो भारतीय जनता पार्टी के तमाम नेता हैं वे जोर शोर से इस बात की तैयारी में जुटे हैं कि स्कूलों में ये कार्यक्रम हो। लेकिन इस पूरे मामले को लेकर के जो संस्था कोर्ट गई है उनमें से एक संस्था है Jamiat Ulema-e-Hind.
तो उनके उपाध्यक्ष हमारे साथ हैं और उन्होंने अपील भी की थी विद्यार्थियों से कि आप उस पंद्रह तारीख को विद्यालयों में ना जाएं, कार्यक्रम का बहिष्कार करें। ऐसी नौबत क्यों आई सर, हम बात करते हैं आपसे।
देखिए, ऐसी नौबत इसलिए आई है कि भारत एक जो है लोकतंत्र देश है, धर्मनिरपेक्ष इसका जो है नेचर है और भारत का संविधान जो है सब लोगों को इस बात की आज़ादी देता है कि वो अपने धार्मिक मान्यताओं के और आस्थाओं के मुताबिक अपना जीवन यापन करें। Surya Namaskar जो है इस आस्था के विपरीत एक प्रक्रिया है। मुसलमान सिर्फ एक खुदा को मानता है, किसी और देवी देवताओं को मान्यता नहीं देता है और उसी के आगे सर झुकाता है और उसी को अपना सब कुछ मानता है। चूँकि Surya Namaskar, जैसा कि हमारे शिक्षा मंत्री ने भी कहा है अपने कथन के अंदर कि ये जो है सूर्य भगवान का जो है ये कल जन्मदिन है और हम इसको जो है विधिवत रूप से एक धार्मिक अनुष्ठान के हिसाब से हम इसे कर रहे हैं। तो एक तरीके से ये धार्मिक अनुष्ठान है और ये हमारी मान्यताओं के विपरीत है, इसलिए हमने इसकी बहिष्कार का ऐलान किया है। ये बात भी सर्वविदित है कि इससे पहले भी जो है 2015 के अंदर उस वक्त की भाजपा सरकार ने Rajasthan के अंदर इस किस्म का आदेश पारित किया था, जिसको Rajasthan High Court ने जो है टर्न डाउन कर दिया था और इसको ऐच्छिक कर दिया था। अब इसके अलावा जबलपुर High Court ने भी फैसला दिया था इसी इसी तरह का और सुप्रीम कोर्ट ने भी इसी तरह का फैसला दिया था।
आप लोग सर एक बार फिर से न्यायालय का रुख किया है आपने, क्या मांगा है आपने, क्या कहा है न्यायालय से, क्या दरख्वास्त की है?
हमने न्यायालय से ये कहा है कि आप जो है ये जो कृत्य किया जा रहा है ये हमारी आस्था के विपरीत है, लिहाजा इस पर रोक लगाई जाए। अब ये न्यायालय को देखना है कि वो क्या करता है। जिस अब तक का जो हमारा तजर्बा रहा है कि न्यायालय पॉजिटिव रहा है और हम अब भी उम्मीद करते हैं कि न्यायालय का ये फैसला जो है हमारे हक में आएगा, ऐसी हमें उम्मीद है। लेकिन सरकारों को भी सोचना चाहिए कि जब एक मरतबा फैसला आ चुका है उच्चतम न्यायालय का, विभिन्न जो है हाई कोर्टों का फैसला जब आ चुका है, तो ऐसी चीज़ों को दोबारा जो है करने की चेष्टा नहीं करनी चाहिए। अपने ये कहिए कि दायित्व को पूरे तरीके से, सही तरीके से जो हमारा क्या नाम है देश का संविधान है उसके अनुरूप जो है उनका आचरण, सरकारों का आचरण होना चाहिए।
सर एक सवाल है, क्योंकि कई विद्यार्थी जो है वो हायर क्लासेस के भी हैं, तो आ, क्या आप उनको आज़ादी नहीं देना चाहते कि वे अपने हिसाब से चयन करें कि वे इसमें शामिल होना चाहते हैं, नहीं होना चाहते हैं? आपको अपील क्यों करनी पड़ रही है उन सभी विद्यार्थियों से?
देखिए, Jamiat Ulema-ए-हिंद जो है एक सामाजिक और धार्मिक संगठन है।
और इसके अंदर जो ज़्यादातर लोग हैं वो उलमाए कराम हैं, जिनका या धार्मिक गुरु जो हैं वो हैं। ये अपील इसलिए हमने की है, वैसे तो आज़ादी है हर शख्स को इस मुल्क के अंदर कि वो जैसे जिस जिस तरीके से चाहे अपनी ज़िंदगी गुजारे, लेकिन फिर भी हमारी एक मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी हो जाती है कि हम लोगों का अवगत कराएं। वो हमने अवगत करा दिया है। अब ये लोगों का अपना फैसला होगा कि उसको किस हद तक मानते हैं, किस हद तक नहीं मानते।
जी, ये जो अपील सर आपने की है, ये किस किस माध्यम से अपील कर रहे हैं? ऐसी भी चर्चा है कि मस्जिदों से इस बात का ऐलान किया जाएगा कि जो विद्यार्थी हैं वो इसका बहिष्कार करें।
देखिए, जैसा कि मैंने कहा कि जमीयत उलमा जो है वो इसके ज़्यादातर जो मेंबर हैं वो आलिम हैं, उलमा का संगठन है ये, और उलमा का सीधा सीधा ताल्लुक़ मस्जिदों से है, कहीं वो इमाम हैं, कहीं बच्चों को पढ़ाते हैं वो, तो इसलिए जो है बट नेचुरल है कि जो आदमी जहाँ रह रहा है वहाँ वो अपने विचार लोगों के सामने रखेगा। वैसे तो ये सोशल मीडिया का ज़माना है, सोशल मीडिया के ज़रिए से और हमारा जो नेशनल मीडिया है उसने इस इशू को इतना ज़्यादा हाईलाइट कर दिया है कि हमें और किसी माध्यम की बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं रह गई है। तो इसके ज़रिए से ये मैसेज इतना ज़्यादा जा चुका है कि लोगों के अंदर एक तरीके से ये मैसेज पहुंच गया है।
सोमू, इनसे ये जानिए आप कि कहाँ लिखा हुआ है कि मुस्लिम धर्म के जो लोग हैं वो Surya Namaskar नहीं कर सकते, और जिस बात का ये हवाला दे रहे हैं, क्योंकि अब राजस्थान में यूसीसी लाने की बात भी हो रही है, इसका मतलब कि
और अगर
सवाल पूछना चाहती हैं कि ऐसा कहाँ लिखा हुआ है, कहाँ ऐसा दर्ज है कि Surya Namaskar मुस्लिम नहीं कर सकते हैं, और ये इसका इसका उल्लेख कहाँ है?
एक देश एक कानून।
देखिए, इसका उल्लेख तो कुरान में जगह जगह है कि एक खुदा को छोड़ कर के किसी दूसरे की पूजा करना या परस्तिश करना या इबादत करना, इसको इस्लामी भाषा के अंदर शिर्क कहा जा सकता है। तो शिर्क के लिए जो है बहुत सख्ती के साथ मनाई आई है और मोहम्मद साहब का पूरा मूवमेंट जो था वो शिर्क के ख़िलाफ़ ही था। तो इसलिए अब इसके पर्टिकुलर तो बहुत सारी जगह है, मैं कहाँ कहाँ के रेफरेंस दूँ। तो जो है एक तरीके से इस्लाम की ये बुनियादी चीज़ के ख़िलाफ़ है। फिर दूसरी चीज़ मैं ये कहना चाहता हूँ कि इसके ऊपर क्यों इसरार किया जा रहा है कि सब सब इस काम को करें। सवाल ये है कि एक धर्मनिरपेक्ष मुल्क है, कल को मैं कहूँ कि साहब नमाज जो है वो भी एक तरीके से एक्सरसाइज है, एक तरीके से योगा है, इसलिए जो है सब लोगों को स्कूलों के अंदर नमाज़ पढ़नी चाहिए, तो क्या ये उचित होगा क्या? मैं कोई सपोज कर लीजिए मैं राजस्थान का शिक्षा मंत्री होता और मैं ये आदेश पारित करवा देता कि साहब सब लोग मस्जिद स्कूलों के अंदर नमाज़ पढ़ेंगे, तो क्या ये उचित होता?
सोमू, इनसे एक सवाल लीजिए बस संक्षेप में, उसके बाद मुझे यहाँ ब्रेक लेना पड़ेगा।
सर, एक आखिरी सवाल है कि न्यायालय में सुनवाई होनी।
सोमू, इनसे ये जानिए कि स्कूलों में प्रार्थना कराई जाती है, बच्चे स्कूल जाते हैं, चाहे वो किसी भी धर्म से जुड़े लोग हों, वो प्रार्थना करते हैं, नमाज हमने नहीं देखी अब तक स्कूलों में होती हुई, लेकिन Surya Namaskar का ये विरोध कर रहे हैं, तो इस पर क्या कहेंगे? फिर तो इनका कहने का मतलब ये कि स्कूलों में फिर जो प्रार्थना होती है वो भी नहीं होनी चाहिए, इसको लेकर भी ये याचिका लगाएंगे कोर्ट में।
जी बिल्कुल। देखिए, स्कूलों में प्रार्थना बहुत पहले से होती रही है, हम भी उसका हिस्सा होते रहे हैं। तो क्या अब आप पहली तो पहले तो आप Surya Namaskar पे आप कोर्ट गए हैं, तो क्या आप प्रार्थना वगैरह पे रोक के लिए भी कोर्ट जाएंगे?
देखिए, अब तक जो तरीका चला आ रहा था, हम भी अपने बचपन के अंदर स्कूलों के अंदर हम पढ़ते थे, वहाँ फिजिकल एक्सरसाइज होती थी, कभी ये विवादित विवाद हुआ नहीं इसके ऊपर के साथ फिजिकल एक्सरसाइज नहीं की जाए। लेकिन जब से इसको धार्मिक रंग देने की कोशिश की गई है तो ये चीज़ें कंट्रोवर्शियल हो गई हैं और जो है इन कंट्रोवर्सीज से हम जहाँ तक हो सके सरकारों को बचना चाहिए। वहाँ जो कुछ होता है स्कूलों के अंदर प्रार्थना वगैरह होती है, वहाँ बहरहाल जो जिन लोगों को प्रार्थना बोलना होती है वो बोलते हैं, जिन लोगों को नहीं बोलना होती वो जो है खामोशी के साथ खड़े रहते हैं। तो वहाँ पर वो कंपल्शन नहीं है कि आप बोलेंगे ही, जिनको नहीं बोलना है वो नहीं बोल।
तो आप कंपल्सन के खिलाफ हैं?
कंपल्शन के हर तरह के खिलाफ है।
सर, एक आखिरी सवाल की
देखिए, कंपल्शन के लिए मैं इसलिए कह रहा हूँ खिलाफ हैं कि अगर आपको मालूम हो तो उन्नीस सौ छियासी के अंदर केरल के अंदर एक मामला हुआ था राष्ट्रगान को लेकर के, और वो मामला सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचा था और सुप्रीम कोर्ट ने उसमें फैसला दिया था कि राष्ट्रगान जो है कंपलसरी नहीं है, बल्कि उसके एहतराम करना ज़रूरी है।
जी जी।
तो राष्ट्रगान जब गाया जाए तो आप जो है खड़े हो जाएं, लेकिन राष्ट्रगान गाना ज़रूरी नहीं है।
ठीक है,
जब राष्ट्रगान जिस चीज़ के लिए जो है,
सर, एक आखिरी सवाल, अगर, अगर Rajasthan High Court में आप जो जिस फैसले की उम्मीद कर रहे हैं वैसा फैसला नहीं आता है तो आपका क्या रुख होगा?
हमें उम्मीद तो ये है कि फैसला उसी के हिसाब से आएगा, क्योंकि पहले भी कोर्ट फैसला दे चुका है, तो ऐसा कुछ नहीं है कि आ, क्या नाम है उच्च न्यायालय जो है उसकी विपरीत जाने की कोशिश करेगा।
ठीक है,
फिर भी अगर जाता है तो फिर हम तय करेंगे कि आगे का हमारा जो है लाइन ऑफ एक्शन क्या होगा।
शुक्रिया सर। तो आ, सुना आपने मणि।
ठीक है, शुक्रिया आपका सोमू। तो कुल मिलाकर ये कि कोर्ट का फैसला अब क्या आएगा, इस पर सबकी निगाहें बनी हुई है। फिलहाल बहुत शुक्रिया आपका।